जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं MTTV India. और आज बात भारत की लुप्त हो चुकी भाषाओं की।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
पूरी दुनिया अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मना रही है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि हर दूसरे सप्ताह में दुनिया से एक भाषा या बोली विलुप्त हो जाती है? कभी दुनिया में सबसे ज्यादा भाषाओं और बोलियों का घर रहे भारत से भी कई भाषाएं आज आश्चर्यजनक रूप से गायब हो चुकी है। संविधान में भी सिर्फ 22 भाषा को ही राजभाषा का दर्जा मिला है। संविधान के अनुच्छेद 344 के तहत पहले सिर्फ 15 भाषाओं को यह दर्जा मिला था। 21वें संविधान संशोधन में सिंधी और 71वें संविधान संशोधन में नेपाली, कोंकणी व मणिपुरी को यह दर्जा दिया गया था। फिर 92वें संविधान संशोधन में बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को राजभाषा के रूप में शामिल किया गया था। तो आज हम MTTV India पर इन्हीं लुप्त होती भाषाओं के संबंध में बात करेंगे। हम बात शुरू करते हैं ब्रिटिश काल से, जब भारत भाषा समृद्ध देश हुआ करता था। आधुनिकता से दूर देश के दूर दराज के क्षेत्रों में कई तरह की भाषाएं बोली जाती थी, जिन्हें हम संयुक्त रूप से आदिवासी भाषाएं भी कह सकते हैं। ब्रिटिश काल में इंडियन सिविल सर्विस के अफसर जॉन अब्राहम ग्रियर्सन की कोशिशों के बाद लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया की शुरुआत हुई थी। उन्होंने अठारह में वियना अधिवेशन में भारत में भाषा सर्वेक्षण का मुद्दा उठाया और उसके लगभग तीन साल बाद अठारह सौ अट्ठासी में ग्रियर्सन को ही अध्यक्षता व नेतृत्व में भारतीय भाषाओं का सर्वेक्षण शुरू हुआ। उसके बाद उन्नीस सौ इकसठ की जनगणना के बाद सोलह सौ बावन भाषाओं का पता चला, जिनमें से ग्यारह सौ मातृभाषाओं को असल में भाषा का दर्जा दिया गया। उन्नीस सौ इकहत्तर और दो हज़ार एक की जनगणना के आधार पर इन भाषाओं की संख्या क्रमशः करीब एक सौ बयासी और एक सौ बाईस हो गई थी, जिसके पीछे का कारण सरकारी नीतियों को माना जा रहा था, क्योंकि नीतियों के हिसाब से किसी भाषा को सूची में तब शामिल किया जाता है जब उसके बोलने वालों की तादाद कम से कम दस हजार हो। दो हज़ार छह दो हज़ार सात में भारत सरकार की ओर से भारतीय भाषाओं के सर्वेक्षण की दिशा में एक पहल की गई, लेकिन योजना आगे नहीं बढ़ सकी और इसलिए दो हज़ार दस में भाषा रिसर्च सेंटर की ओर से आयोजित एक सम्मेलन में ऐसे सर्वेक्षण पर आम सहमति बनी। दो हज़ार दस में people's linguistic survey of India द्वारा एक सर्वे की शुरुआत हुई और लगभग चार साल बाद इसका रिजल्ट आया। दो हज़ार तेरह में सामने आया कि भारत में ग्यारह सौ के मुकाबले सिर्फ आठ सौ पचास जीवित भाषाएं हैं, जिनमें से केवल सात सौ अस्सी भाषाओं को ही सही ढंग से अध्ययन किया जा सका है। जाने माने भाषाविद गणेश देवी ने पीएलएसआई के दो हज़ार तेरह के सर्वे के बाद कहा था कि भारत में लगभग आठ सौ, आठ सौ पचास जीवित भाषाएं हैं, जिनमें से हम सात सौ अस्सी भाषाओं का अध्ययन कर सके और उन्नीस सौ इकसठ की जनगणना को आधार माने तो इन पचास सालों में दो सौ पचास भाषाएं विलुप्त हुई है। उन्होंने भाषा विलुप्ति की गंभीरता को समझाने के लिए एक उपाय बताया। उन्होंने बताया कि भाषाएं अलग-अलग वजहों से बड़ी तेजी से मर रही है और हर शब्द एक अलग विश्वदृष्टि को पेश करता है। मिसाल के तौर पर हम कितने लाख बार रोए होंगे तो एक शब्द पैदा हुआ आंसू, यह शब्द गया तो हमारी इस शब्द से जुड़ी विश्वदृष्टि भी गई। 2014 में संसद में मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा दिए गए एक जवाब में कहा गया था कि यूनेस्को के आंकड़ों के आधार पर बयालीस भारतीय बोलियां गंभीर रूप से संकटग्रस्त है, जिसका अर्थ यह है कि इसे केवल बड़े उम्र के लोग ही बोल रहे हैं। उन बोलियों के लुप्तप्राय होने का खतरा इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि बच्चे इन मातृभाषाओं को नहीं सीख रहे हैं। बोलियों के विलुप्त होने से सबसे अधिक प्रभावित है उत्तरी पूर्वी हिस्सा। केवल अरुणाचल प्रदेश में उनतीस भाषाएं ऐसी हैं जो या तो लुप्तप्राय हैं और या फिर उनके खत्म होने का खतरा जो है सबसे ज़्यादा है। अब आपको बताते हैं कि आखिर ये भाषाएं लुप्त क्यों हो रही है, इसके पीछे क्या कारण है। इसकी दो वजहें हैं और भारत में दो प्रकार की भाषाएं लुप्त हो रही है। एक कारण तो यह था कि तटीय इलाकों के लोग सी फार्मिंग की तकनीक में बदलाव होने के कारण शहरों की तरफ बढ़ रहे थे, उनकी भाषाएं ज़्यादा विलुप्त हो रही है। दूसरे जो डिनोटिफाइड कैटेगरी यानी बंजारा समुदाय के लोग हैं, जिन्हें एक समय ऐसा था जब उन्हें अपराधी माना जाता था, वे अब शहरों में जाकर अपनी पहचान छिपाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे एक सौ नब्बे समुदाय हैं जिनकी भाषाएं बड़े पैमाने पर लुप्त हो रही हैं। भाषाओं का इतिहास लगभग सत्तर हजार साल पुराना है, जबकि भाषाएं लिखने का इतिहास मात्र चार हजार साल पुराना है। इसलिए ऐसी भाषाओं के लिए संस्कृति का हास है। भारत में बोलियों के लुप्त होने की स्थिति इतनी कितनी गंभीर है, इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि वैश्विक स्तर पर चार हजार लुप्तप्राय भाषाओं का बोलियों में भारत की हिस्सेदारी दस फीसदी है। पर इसमें हिंदी के लिए खुशी की बात है कि हिंदी को डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हिंदी दुनिया की भाषाओं के मामले में चीनी और अंग्रेजी के बाद सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है। वह स्पेनिश से आगे निकल गई है, मगर खतरा है छोटी भाषाओं के लिए, खासकर ऐसी भाषाएं जो लिखी नहीं जा सकती और जो नष्ट होती है। तो यह एक बहुत बड़ा नुकसान है, क्योंकि यह सांस्कृतिक नुकसान है और साथ ही आर्थिक नुकसान भी है, क्योंकि भाषा हमारी आर्थिक पूंजी है। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV India के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।